हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Saxena CP classes में। दोस्तों आज जो आपका जो Deled 2nd semester का जो पहला पेपर हुआ है वर्तमान भारतीय समाज एवं प्रारंभिक शिक्षा 5 नवंबर का, तो उसकी एनालिसिस को मैं दोस्तों लेकर के आया हूँ। सभी साथी कमेंट जरूर करिएगा कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं मेरे दोस्तों। चलिए ज़्यादा देर करते हैं, हम लोग शुरुआत करते हैं। जैसा कि दोस्तों पहला जो क्वेश्चन था वो कह रहा कि हमें उस शिक्षा की आवश्यकता है जिसके द्वारा चरित्र का निर्माण होता है, मस्तिष्क की शक्ति बढ़ती है, बुद्धि का विकास होता है और मनुष्य अपने पैरों पर खड़ा हो जाता है। शिक्षा संबंधी उक्त विचार। तो दोस्तों यह जो आपका विचार था कि किसका, जिसके द्वारा चरित्र का निर्माण होता है मस्तिष्क की, तो यह जो आपका विचार था मेरे दोस्तों वो आपका था स्वामी विवेकानंद जी का। किसका था मेरे दोस्तों? यह जो विचार दिया था स्वामी विवेकानंद जी ने दिया था। अगला क्वेश्चन है देखिए कि जनसंख्या शिक्षा का मूल सहयोगी संगठन है। तो दोस्तों जन शिक्षा का मूल सहयोगी संगठन यूनेस्को का होता है। किसका होता है? ये डब्ल्यू एच ओ तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन होता है, तो ये क्या हो जाएगा? यूनेस्को हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि दिवा स्वप्न। तो दोस्तों ये तो बहुत अच्छी तरह से बात है कि दिवा स्वप्न के लेखक भैया आपके गिजू भाई थे। कौन थे मेरे दोस्तों? गिजू भाई थे। अगला जो आपका क्वेश्चन है देखिए, पाली भाषा शिक्षा का माध्यम थी। तो दोस्तों पाली जो भाषा थी किसका था? देखिए बौद्धकालीन। किसका था मेरे दोस्तों? बौद्धकालीन शिक्षा का माध्यम थी। अगला जो क्वेश्चन है आपका देखिए कि मुदालियर आयोग संबंधित है। देखिए मुदालियर आयोग, तो दोस्तों जो मुदालियर आयोग है वो कह रहा संबंधित है। तो दोस्तों मुदालियर आयोग जो है आपका माध्यमिक शिक्षा से संबंधित है। किससे? माध्यमिक शिक्षा से संबंधित है। चलिए अगले क्वेश्चन पर हम लोग आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए, सच्ची शिक्षा वह है, सच्ची शिक्षा वह है जो व्यक्ति के अंदर प्रस्फुटित होती है, यह अंतर्निहित शक्तियों की अभिव्यक्ति है, यह कथन है। तो दोस्तों मतलब कि व्यक्ति के अंदर, ये है आपका दोस्तों रूसो, ये कहा था। देखिए कथन रूसो ने कहा था कि मतलब कि सच्ची शिक्षा वही होती है जो व्यक्ति के अंदर खुद क्या होती है, प्रस्फुटित होने का मतलब है कि अंदर से ही क्या होता है, निकलती है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपका कह रहा था कि आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता माना जाता है। तो दोस्तों आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता चार्ल्स किसको क्या माना जाता है? ग्रांट को माना जाता है। किसको माना जाता है दोस्तों? चार्ल्स ग्रांट को माना जाता है। अगला क्वेश्चन है कि देखिए किंटर, किंडर गार्डन, तो आप पढ़े होंगे किंडर गार्डन जो होता है बाल उद्यान से संबंधित है। किससे है मेरे दोस्तों? किंडर गार्डन जो होता है वो किससे है? बाल उद्यान से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए वही आ गया, गिजू भाई शिक्षा को मानते हैं। तो भैया गिजू भाई जो शिक्षा को बाल केंद्रित मानते हैं। ठीक है, गिजू भाई जो है आपके शिक्षा को क्या मानते हैं? बाल केंद्रित मानते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि महिला समाख्या योजना कब से लागू की हुई थी? तो दोस्तों महिला समाख्या जो योजना था आपका उन्नीस सौ नवासी में, कब मेरे दोस्तों? 1989 में आपका लागू हुई थी। अगला जो आपका क्वेश्चन है वो क्या है मेरे दोस्तों? बारह ग्यारह नंबर क्वेश्चन, मूल्य वह है जो मानव इच्छाओं की तुष्टि तुष्टि कर सके, मतलब मूल्य वह है जो मनुष्य की इच्छाओं के क्या कर सकते, तुष्टि कर सके। यह किसने कहा था मेरे दोस्तों? तो यह मतलब कि यह कथन आपका अर्बन का था। किसका था मेरे दोस्तों? अर्बन का था। अगला जो क्वेश्चन है देखिए, स्वच्छ ऊर्जा संसाधन। तो दोस्तों बहुत अच्छी तरह से आप जानते हैं कि सूर्य की जो ऊर्जा होती है जिसको हम लोग सोलर के द्वारा उसके करते हैं, तो ये क्या होता है? सौर ऊर्जा हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका है देखिए कि भारतीय संविधान, ठीक है, कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार प्राप्त होता है? तो दोस्तों ये जो है आपका अनुच्छेद 21 क में, किसमें मेरे दोस्तों? अनुच्छेद का 21 क में भारतीय संविधान के मतलब 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा का जो है अधिकार प्राप्त है। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि आदर्शवाद के अनुसार शिक्षा का जो स्वरूप है वो कैसा होना चाहिए दोस्तों? तो आदर्शवाद के अनुसार जो शिक्षा है वो कैसी होनी चाहिए मेरे दोस्तों? आत्मानुभूति। क्या होती होनी चाहिए? शिक्षा का स्वरूप क्या होना चाहिए दोस्तों? आत्मानुभूति होना चाहिए। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपका कर देखिए प्रकृतिवाद, क्या प्रकृतिवाद किस प्रकार के अनुशासन करता है दोस्तों? तो जो प्रकृतिवाद है वो कैसा करता है मेरे दोस्तों? तो मुक्त्यात्मक, कौन सा दोस्तों? मुक्त्यात्मक ये करता है दो, दोस्तों। तो ठीक है, ये आपके बहुविकल्पी में कितने आपके बहुविकल्पी सही हुए ये जरूर कमेंट करिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। जो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बौद्धकालीन शिक्षा के दो प्रमुख केंद्रों के नाम बताइए। तो दोस्तों बौद्धकालीन शिक्षा के दो प्रमुख केंद्र, जैसे देखिए आपका विक्रमशिला है, तक्षशिला है, नालंदा है। तो दोस्तों नालंदा ये आपका तक्षशिला ये क्या है? बौद्धकालीन शिक्षा के प्रमुख केंद्र हैं। अगला आपका है दोस्तों कि देखिए मूल्यपरक शिक्षा के उद्देश्य बताइए, तो आपको इसको लिख ही सकते हैं। अगला है दोस्तों कि भारतीय शिक्षा का महाधिकार पत्र किसे कहा जाता है? तो भारतीय शिक्षा का महाधिकार पत्र मतलब दोस्तों वुड के घोषणा पत्र को, किसको? वुड जो है वुड के घोषणा पत्र को, क्या दोस्तों? वुड के घोषणा पत्र को कहा जाता है दोस्तों। ये भारतीय क्या है आपका? भारतीय शिक्षा का महाधिकार। और ये अगर आपसे अगर ये पूछा जाता कि ये कब लागू किया गया था दोस्तों, तो 19 जुलाई अठारह सौ चौवन को, ठीक है, आया था। अगला है देखिए उपनयन संस्कार से क्या आप समझते हैं? तो दोस्तों उपनयन संस्कार का मतलब वही होता है कि गुरु के पास ले जाना। क्या होता है आपका? देखिए गुरु के पास ले जाना, मतलब कि ये वैदिक कालीन में होता था और इसका मतलब ही होता था गुरु के पास ले जाना। उपनयन संस्कार से आपका क्या सहमत है दोस्तों? तो सीधे लिख देंगे कि उपनयन संस्कार का मतलब जो था तात्पर्य है कि मतलब कि जो बच्चे होते थे शिक्षा ग्रहण करने के लिए किसके पास जाते थे? गुरु के पास जाते थे, तो गुरु के पास ले जाना। जो अगला है आपका देखिए राष्ट्रीय बाल श्रम नीति कब घोषित की गई? तो दोस्तों राष्ट्रीय जो बाल श्रम नीति थी वो 14 अगस्त 1987, मतलब कि 14 आपका अगस्त उन्नीस सौ सत्तासी को, कब मेरे दोस्तों? 14 अगस्त उन्नीस सौ सत्तासी घोषित की गई। अगला है आपका देखिए शिक्षा का निस्पंदन सिद्धांत किसने दिया था? तो दोस्तों शिक्षा का निस्पंदन सिद्धांत आपका लॉर्ड मैकाले ने दिया था। किसने दिया था मेरे दोस्तों? लॉर्ड मैकाले ने दिया था। अगला क्वेश्चन सर देखिए कि प्लेटो की कोई एक प्रमुख रचना, तो दोस्तों फेमस रचना आपका प्लेटो की है दी द रिपब्लिक। क्या है मेरे दोस्तों? The Republic, R E P U B L I C, ये आपका प्लेटो की फेमस रचना है मेरे दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन से देखिए, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय की स्थापना के उद्देश्य बताइए। तो पहला दोस्तों आपका बालिका ही दे दिया, तो मतलब कि बालिकाओं को बढ़ावा देना, सिंपल बात ये हो जाएगा। और मतलब कि कुल मिलाकर के ये था कि देखिए बालिका शिक्षा का मतलब ही था कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय की स्थापना ये था, तो बालक तथा बालिकाओं को समानता का अधिकार हो, मतलब कि सामान्य दृष्टि से उनको क्या किया जाए, देखा जाए। और मतलब कि इनका जो कस्तूरबा गांधी के जी बी पी जो था, तो इनका जो नामांकन का था मतलब उनके गुणवत्ता में दोस्तों वृद्धि करना, तो अपने भाषा में आप लिख सकते हैं, यही उद्देश्य था। अगला है दोस्तों कि आपका कि भारत में अध्यापक शिक्षा के मानक कौन सी संस्था तय करती है? तो मेरे दोस्तों भारत में अध्यापक शिक्षा के मानक, तो ये आपका देखिए एन सी टी ई करती है। कौन सा? एन सी टी ई करती है, ठीक है भाई। अध्यापक शिक्षा national council of teacher education, तो ये आपका एन सी टी ई करता है दोस्तों, इसके द्वारा आपका किया जाता है। अगला है दोस्तों शिक्षा की एक परिभाषा लिखिए, तो इसको तो आप दोस्तों लिख ही सकते हैं। अगला है आपका देखिए कि शिक्षा के दो उद्देश्य लिखिए, तो शिक्षा के आपके दो उद्देश्य आप लिख ही सकते हैं कि शिक्षा के द्वारा क्या होता है दोस्तों कि ज्ञान मतलब कि वृद्धि होती है, और शिक्षा से मतलब कि मनुष्य को क्या मतलब कि बहुत चीज़ें आपका परिवर्तन कर सकता है, तमाम प्रकार की चीज़ें वो हैं। अगला दोस्तों कि देखिए ड्रॉप आउट बालक से क्या तात्पर्य है? देखिए तो ड्रॉप आउट बालक का तात्पर्य होता है तो ड्रॉप का मतलब होता है निकल जाना, मतलब वो मतलब कि समय से, मतलब जो बालक दोस्तों असमय ही मतलब कि समय से पहले ही स्कूल छोड़ देते हैं उसको ड्रॉप आउट बालक करते हैं, तो अपनी भाषा में आप लिख सकते हैं। अगला है दोस्तों कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दो प्रमुख आंदोलनों का नाम लिखिए। तो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दो प्रमुख आंदोलन आपका था, जैसे देखिए आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन था, ऐसे ही आपके आंदोलन है, तो उसको आप लिख लीजिएगा। अगला है कि पर्यावरण संरक्षण के दो उपाय लिखिए। दोस्तों पर्यावरण संरक्षण का आपका कई उपाय है दोस्तों कि पर्यावरण संरक्षण करना है तो जैसे कि आपका क्या बोलते हैं कि पेड़ों की कटाई दोस्तों आपका कम हो जाए, कम की जाए, और आप बोल सकते हैं कि ये जो कारखाना जो से धुआं वगैरह निकलते हैं तो उसको मतलब कम हो जाए, यही सब आपके हो जाएंगे। अगला दोस्तों किन्हीं चार नैतिक मूल्यों के नाम लिखिए। तो दोस्तों चार आपका नैतिक मूल्य आपका देखिए ईमानदारी हो जाएगा, और आ, किसी की सहायता करना, हेल्प करना हो जाएगा, कि मतलब यही सब आपका नैतिक मूल्यों का आप दोस्तों ये सब इसके अंतर्गत आते हैं मेरे दोस्तों, तो इसको आप लिख सकते हैं। अगला दोस्तों कि देखिए आपका लघु उत्तरीय प्रश्न बढ़िया था आपका, देखिए कि मॉन्टेसरी की शिक्षा पद्धति की विशेषताएं लिखिए, आप लिख सकते हैं। प्रारंभिक शिक्षा की प्रमुख चुनौतियाँ क्या हैं, बौद्धकालीन शिक्षा के शिक्षा व्यवस्था के गुण बताइए। शिक्षा के प्रभावी कारक के रूप में राज्य के प्रमुख कार्यों को स्पष्ट कीजिए। और अगला है आपका देखिए, आदर्शवाद और प्रकृतिवाद के शैक्षिक उद्देश्यों की तुलना कीजिए। शिक्षा का व्यापक अर्थ क्या है? हंटर कमीशन के प्रमुख विशेषताओं को बताइए। शांति निकेतन की स्थापना के क्या उद्देश्य थे? मृदा अपरदन को रोकने के लिए किए जाने वाले प्रमुख उपाय, बहुत बढ़िया चीज़ें लिख सकते हैं। देखिए, बुनियादी शिक्षा पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। इसको आप दोस्तों अपनी भाषा में आप बहुत अच्छी तरह से लिख सकते हैं। तो दोस्तों आप कमेंट करना ना भूलिएगा आपके कितने मार्क्स आए हैं। और जितना भी इसके पहले से थर्ड सेमेस्टर के जितने भी पेपर हुए सभी पेपर का दोस्तों मैंने एनालिसिस बहुत अच्छी तरह से किया है। और आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि अभी मैंने सेकंड सेमेस्टर की के लिए बहुत अच्छी वीडियो डाली है 40 मिनट की, उसको आप देख करके अगर जाएंगे तो मैं वादा करता हूं मेरे दोस्तों कल का आपका 20 से कम नंबर नहीं आएगा। अगर आप कुछ भी नहीं पढ़े हैं तो उसको जरूर पढ़ के जाइएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगला जो पेपर की एनालिसिस लेकर के थोड़ी ही देर में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।